अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन बन के तैयार है। अंदर की क्या तस्वीरें हैं ये हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि कल यानी 30 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन का उद्घाटन करेंगे और 8 ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे। अंदर की तस्वीरें हम आपको दिखाएं, यहाँ पर आप देख पाएंगे किस तरह से, अ, जो, अ, बड़े एक, अ, स्टेशन की तस्वीर या फिर किसी एयरपोर्ट के अंदर की तस्वीर जैसा यहाँ पर आपको साफ तौर से माहौल नजर आएगा। एस्केलेटर्स हैं, इसके अलावा जो, अ, तमाम सारी सुविधाओं से लैस इस जो अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन है इसे किस तरह से खूबसूरती से बनाया गया है, ये अंदर की हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, क्योंकि कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर आएंगे और इस, अ, रेलवे स्टेशन का उद्घाटन भी करेंगे। इसे फिर से रिडेवलप किया गया है, तो किस तरह से इसे फिलहाल जो सजाने का जो काम है वो यहाँ पर किया जा रहा है। यहाँ पर आप देख पाएंगे एलसीडी स्क्रीन, अ, लगी हुई नजर आएगी, जिसपे सभी जो ट्रेनें इस रेलवे स्टेशन से गुजरेंगी उसका जो, अ, नाम है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके अलावा अलग-अलग जो गेट हैं वो यहाँ पर, अ, अ, साफ तौर से उनके नाम लिखे हुए हैं। इसके अलावा किस तरह से ऊपर का जो डिज़ाइन है उसे किस खास तरीके से बनाया गया है वो आपको यहाँ पर नज़र आएगा। इसके अलावा अंदर की क्या कुछ तस्वीरें हैं यहाँ पर अगर आपको दिखाएं, लेफ्ट साइड मेरे आप देख पाएंगे जो प्रतीक्षालय है, बाहर जो लोग यहाँ पर आ सकते हैं वो यहाँ पर विश्राम कर सकते हैं, बैठ सकते हैं। और इसके अलावा लिफ्ट, लॉबी, सीढ़ी समेत जो तमाम जो सारी सुविधाएं हैं उसे यहाँ पर अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन को जब एक बार फिर से रीडेवलप किया गया तब उसके बाद क्या कुछ तस्वीरें हैं, कितना खूबसूरत, कितना भव्य तरीके से अंदर की जो तस्वीरें हैं वो आप देख पाएंगे। काफ़ी ज़्यादा खूबसूरती से, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत तरीके से इसे यहाँ पर फिर से एक बार डेवलप किया गया है, रीडेवलप किया गया है। और 1 जनवरी से ये श्रद्धालुओं के लिए जो अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन है वो, अ, खोल दिया जाएगा। और PM मोदी अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन से ही वंदे भारत और अमृत भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। और साफ तौर से जिस तरह से इस रेलवे स्टेशन के हम अंदर की आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, अ, अ, अभी फ़िलहाल सुरक्षा की दृष्टि से आपको तमाम जो सुरक्षाकर्मी, इसके अलावा तमाम जो आला अधिकारी हैं वो यहाँ पर आपको नज़र आएंगे। और इसके अलावा जिस तरह से रीडेवलप करके इसे बनाया गया है वो काफ़ी खूबसूरत यहाँ पर नज़र आ रहा है। यात्रियों के लिए आधुनिक सुविधाएं हैं, लिफ्ट समेत जो स्वचालित सीढ़ियाँ हैं वो भी लगाई गई हैं। इसके अलावा सुरक्षा के कई बड़े जो इंतजामात हैं वो भी यहाँ पर आपको नज़र आ रहे होंगे। साफ तौर से जिस, जिस बेहद खूबसूरती से इसे बनाया गया है। इसके अलावा अभी जो फ़िलहाल जो तस्वीरें हैं वो इस पूरे रेलवे स्टेशन को अंदर से सजाने का जो काम है वो यहाँ पर किया जा रहा है। तो, अ, अब सिर्फ इंतजार है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, जो कल यहां पर पहुंचकर इस अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन का उद्घाटन करेंगे। और फिलहाल जो तैयारियां जो हैं वो चल रही हैं, सजाने का जो काम है वो अपने अंतिम चरण में चल रहा है। और इसके अलावा प्रधानमंत्री कई हज़ारों करोड़ रुपए की जो परियोजनाएं हैं उसका भी लोकार्पण करेंगे। कुल आठ ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन से रवाना भी करेंगे। कैमरा पर्सन रवीश पांडे के साथ दिव्यांकर तिवारी, ABP news, अयोध्या।